हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Vivo T3 Lite phone को आप लोग रीस्टार्ट कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Vivo T3 Lite phone है और इस फ़ोन को जो आपको रीस्टार्ट करना है, अगर आपका जो power button होता है गाइस वो ख़राब हो चुका है, power button जो वो काम नहीं कर रहे, तब आप लोग अपने इस फ़ोन को कैसे रीस्टार्ट करेंगे गाइस, वो भी विदाउट power button पे क्लिक किए। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विदाउट power button अपने इस फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस शॉर्टकट्स एंड accessibility का। तो इस शॉर्टकट्स एंड accessibility के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस accessibility का। तो इस accessibility के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो एक ऑप्शन आएगा accessibility मेनू का। तो इस accessibility मेनू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद accessibility मेनू शॉर्टकट का ऑप्शन आएगा। तो इस ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के लिए यहाँ पर जो स्विच है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ का, अलाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गोट it का ऑप्शन आएगा, गोट it पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा। ऑन होती है आपके स्क्रीन में एक शॉर्टकट बटन आ जाएगा। तो इस शॉर्टकट बटन पे क्लिक करना है। क्लिक कर दिए पावर का ऑप्शन आएगा, पावर पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर से आप लोग अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर पाएंगे। और ये जो शॉर्टकट बटन है गाइस सारे ही ऐप के अंदर आपको देखने को मिलेगा गाइस। आप लोग कहीं पर से भी अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Vivo T3 Lite phone को आप लोग रीस्टार्ट कर सकते हो गाइस विदाउट power button पे क्लिक किए। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।